Hello everyone, welcome to a class of cost accounting, material cost topic चल रहा था हमारा। आज करना economic order quantity के पहला हमने बेसिक किया, आज कॉस्ट वाला करेंगे कैलकुलेशन, यानी कॉस्ट कैसे ढूंढेंगे, टोटल कॉस्ट वगैरह। क्वेश्चन नंबर फाइव और सिक्स करेंगे, यानी लेक्चर नंबर नाइन है। प्रीवियस वीडियो आई बटन में चेक करें बच्चों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। तो economic order quantity cost पे कर रहे हैं हम लोग, इसका कॉस्ट भी ढूंढेंगे बच्चों। आज दो सम करना है ध्यान से। The following information related type of raw materials available, annual demand two thousand unit दिया है, यूनिट प्राइस है, ऑर्डरिंग कॉस्ट है, स्टोरेज एंड इंटरेस्ट यानी परसेंटेज बोला मैंने, यानी कैरिंग कॉस्ट है ये आपका। कैलकुलेट EOQ और total annual inventory cost of the raw material. तो हमें इन्वेंट्री का टोटल भाव भी बताना है, एज यूजुअल EOQ भी बताना है। सॉल्यूशन में सबसे पहले हमें चाहिए AOC, annual demand, order और कैरिंग। तो सबसे पहले वो लिखेंगे बच्चे। तो एनुअल डिमांड दो हज़ार है, ऑर्डरिंग कॉस्ट बीस है और कैरिंग कॉस्ट यूनिट प्राइस का परसेंटेज। तो यूनिट प्राइस बीस है और टोटल परसेंटेज, लास्ट लेक्चर में बताया था मैं आपको कि जितने भी कॉस्ट रहेंगे कैरिंग कॉस्ट के, यहाँ जैसे स्टोरेज है, इंटरेस्ट है, कैरेज है, रेंट है, whatever, if it is in percentage then आपको पूरा प्लस करना है। तो it is a ten percent of your expenditure, आपका यूनिट प्राइस जो खर्चा है उसका परसेंटेज। फॉर्मूला इनिशियल वीडियो में बताया था मैंने आपको, cost per unit multiply by percentage. So twenty का टेन परसेंट तो आ गया, यानी EOC आ गया। तो economic order quantity का फॉर्मूला लिख लेते हैं, two A O divided by C, यानी two multiply by two thousand multiply by twenty and divided by two. तो पहले मल्टीप्लाई करें, फिर डिवाइड करें, फिर लास्ट में स्क्वायर रूट बटन दबाएं, तो आपका EOQ आ गया टू हंड्रेड यूनिट। अब सेकेंड क्वेश्चन था टोटल एनुअल इन्वेंट्री कॉस्ट। तो कॉस्ट पहले तो आपका जो एक्चुअल एनुअल खर्चा है, डिमांड है, वो दो हज़ार यूनिट का है और इसका यूनिट प्राइस तो दिया था ट्वेंटी, तो टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर्टी थाउजेंड। ये टोटल कॉस्ट पूछ रहा है, इसलिए हम ये रॉ मटेरियल बना रहे हैं, वरना तो नॉर्मली ऑर्डरिंग कॉस्ट जो होता है वही ढूंढते हैं हम लोग और कैरिंग कॉस्ट। तो इनमें इन्वेंट्री कॉस्ट बोला, इसीलिए ये वाली एंट्री हमने पास की।
अब जो एक्चुअल कॉस्ट ढूंढना है वो है आपका टोटल ऑर्डरिंग कॉस्ट और टोटल कैरिंग कॉस्ट। और उसके लिए हमें सबसे पहले नंबर ऑफ ऑर्डर चाहिए कि आपने नंबर ऑफ ऑर्डर देना कितना है। तो उसका फॉर्मूला बताया था एनुअल डिमांड अपॉन EOQ। तो एनुअल डिमांड 2000 का है, EOQ हमने निकाला 200, तो नंबर ऑफ ऑर्डर जो है वो हमारा 10 का है। तो ये फॉर्मूले में हम यूज करेंगे। सबसे पहले हमारा टोटल ऑर्डरिंग कॉस्ट, तो नंबर ऑफ ऑर्डर यानी 10 multiply by order cost, order cost हमने निकाला 20 था, तो 10 into 20 that comes to 200। और उसी तरह से टोटल कैरिंग कॉस्ट, अब जब एनुअल डिमांड ढूंढते हैं तो उसका एक फॉर्मूला है, ये हम पहली बार कर रहे हैं फॉर्मूला। तो फॉर्मूला क्या है, economy order quantity multiply by one by two multiply by carrying cost. Economy order quantity हमने निकाला 200 मल्टीप्लाई बाय हाफ, ये तो फॉर्मूले में है, और सी यानी कैरिंग कॉस्ट। तो ये कैलकुलेट करेंगे तो इसका आंसर कितना है बच्चों, 200। तो एक्चुअल हमारा जो, अ, एनुअल कॉस्ट है वो 400 है, और उसके अंदर रॉ मटेरियल भी ऐड कर देंगे तो टोटल कम्स टू 40,400। और बच्चों ये प्रोसेस से आपने जो एक्चुअल जो कॉस्ट था 400 ये निकाला हमने। इसका दूसरा तरीका भी है 400 निकालने का, वो यहाँ पूछा नहीं है मगर हम निकालेंगे, तो इसको ऑप्शनल में रखते हैं हम लोग। तो उसका छोटा सा फॉर्मूला है, ये पूरा लंबा कैलकुलेशन की जरूरत नहीं है। तो टोटल कॉस्ट एट EOQ, तो फॉर्मूला क्या है बच्चों, तो यही फॉर्मूला, खाली सी डिवाइड के जगह पे सी भी मल्टीप्लाई करना बस। तो 2 इंटू ए टू थाउजेंड था हमारा, ऑर्डरिंग कॉस्ट 20 था और कैरिंग कॉस्ट 2 था। तो सिंपली मल्टीप्लाई करो, स्क्वायर रूट बटन दबाएँ तो आपका आंसर देखो ये 400 ही आएगा। तो ये दूसरा तरीका है ढूँढने का आपका टोटल कॉस्ट का। और इसमें annual inventory cost of raw material बोला था, इसीलिए हमने ये 40,000 भी निकाल लिया। अब क्वेश्चन नंबर 6 में जाएँगे तो वहां पे डायरेक्ट खाली इकोनॉमिक ऑर्डर कॉस्ट पे टोटल कॉस्ट पूछा है, इकोनॉमिक ऑर्डर कॉस्ट का टोटल कॉस्ट पूछा है, ये ध्यान देना। तो होप सो ये समझ में आ रहेगा। क्वेश्चन नंबर 6 की तरफ चलते हैं। तो 6 भी सेम ही ऑलमोस्ट, मगर यहाँ पे थोड़ा ध्यान देना है कि 1000 यूनिट पर मंथ है, 1000 यूनिट पर मंथ है। एनुअल डिमांड की बात कर रहे हैं तो इंटू 12 करना पड़ेगा आपको, क्योंकि हम लोग पूरा साल का करते हैं। फिर semi annual carrying cost 6% है, सेमी यानी 6 महीना, तो आपको इसको भी 12 महीने में कन्वर्ट करना है। Raw material required per unit of finish products 2, ये इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे हमें जो रॉ मटेरियल चाहिए वो पर यूनिट के हिसाब से 2 किलो का चाहिए, यानी वो डबल कर रहा हो। अभी जो एनुअल डिमांड हम निकालेंगे, जैसे 1000 पर मंथ है तो 1000 इंटू 12 करेंगे तो 12,000 आया, मगर इसको भी आपको इसको डबल करना पड़ेगा, इट कम्स टू 24,000।
तो ये पर यूनिट याद रखें हमारा रिक्वायरमेंट, क्योंकि एनुअल डिमांड रिक्वायरमेंट तो नॉर्मली यही रहता है, मगर उन्होंने रिक्वायरमेंट पर यूनिट को डबल कर दिया है, तो वो चीज़ समझना आपको। फिर ऑर्डरिंग कॉस्ट तो 90 है ही है, परचेज प्राइस 25 पर के जी, 20, uh, परचेज प्राइस से हमें कैरिंग कॉस्ट निकालना है, तो वो चीज़ भी है यहाँ पे। और कैलकुलेशन में EOQ है, annual carrying and ordering cost. देखो यहाँ पे अभी खाली कैरिंग और ऑर्डरिंग कॉस्ट पूछा है, वहाँ पे टोटल रॉ Material Cost पूछा था। तो पहले EOQ निकालते हैं, तो सबसे पहले हमें चाहिए AOC। तो ए बताया था मैंने आपको हज़ार इंटू ट्वेल्व इंटू टू को डबल करना है उसको, तो 24,000 हुआ। ऑर्डरिंग कॉस्ट तो 90 है ही है, और कैरिंग कॉस्ट तो खर्चे के ऊपर निकालना है, तो 25 का 6%। और अभी बताया था मैंने ये सेमी एनुअल है, यानी इसको डबल करना पड़ेगा आपको, तो इसीलिए मल्टीप्लाई बाय 2। हाँ, ये सेमी एनुअल क्वार्टर, क्वार्टरली रहता तो 4, सेमी है तो 2, और एनुअली खाली बोला था तो फिर एज इट इज 1.5 आता है। तो 25 का 6% और multiply by 2, that comes to 3। तो अपना मेन चीज़ तो अपने को मिल गया है। तो अभी पहला EOQ का फॉर्मूला, तो 2 into twenty four thousand into ninety divided by 3 करेंगे। तो पहले मल्टीप्लाई करें, फिर डिवाइड करें और लास्ट में स्क्वायर रूट का बटन दबाएँ, तो आपका EOQ आ गया 1200। अब हमारा उसका एनुअल कैरिंग कॉस्ट और ऑर्डरिंग कॉस्ट निकालते हैं। तो सबसे पहले हमको नंबर ऑफ ऑर्डर चाहिए, ये हमेशा चाहिए आपको नंबर ऑफ ऑर्डर्स। फॉर्मूला याद रखें, annual demand upon EOQ। Annual demand कितना निकाला 24 और EOQ 1200, तो 24,000 डिवाइड बाय 1200, इट कम्स टू 20। अब ऑर्डरिंग कॉस्ट का, टोटल ऑर्डरिंग कॉस्ट का फॉर्मूला भी बताया था, number of order into order cost. तो नंबर ऑफ ऑर्डर हमने निकाला 20 और ऑर्डर कॉस्ट आपको क्वेश्चन में दिया 90 यानी 1800। और उसी तरह से टोटल कैरिंग कॉस्ट अभी फॉर्मूला बताया था EOQ into half into C. EOQ 1200 आया, हाफ फॉर्मूले में है और सी हमको 3 दिया हुआ है, तो आपका टोटल कॉस्ट बनता है 3600। ये एक तरीका है निकालने का। अभी, अ, क्वेश्चन नंबर 5 में बताया था सेकेंड ऑप्शन क्या है। सेकेंड ऑप्शन में आपका फॉर्मूले को खाली सी को ऊपर कर देना, तो ये तरीके से भी आपको टोटल कॉस्ट आ जाएगा। तो, अ, 2 into twenty four thousand into ninety into three, फिर लास्ट में स्क्वायर रूट बताएँ तो आपका आंसर देखो सेम ही आएगा 3600। तो अगर कॉस्ट वगैरह आता है तो ये दो फॉर्मूले है, इस तरह से भी निकालें और इस तरह से भी निकाल सकते हैं। तो सिंपल एक्चुअली ये है।
तो थियरी थी, मैं इसलिए दोनों बता दिया आपको, आपको कॉस्ट कैसे निकालना है, तो इट डिपेंड ऑन यू। तो, अ, मेरा ओपिनियन है कि आप ये सेकेंड वाला मेथड जो फॉर्मूला है उस हिसाब से निकालें तो इजीली आ जाएगा। और एक चीज़ बताओ, सब में हमेशा ध्यान दे, सेमी एनुअल है, क्वार्टरली या एनुअल है। और, अ, जो एनुअल डिमांड है उस पर ध्यान देना आपको, उसका एनुअल डिमांड का और यूनिट का भी डबल करता है कि नहीं करता है, उसको भी ध्यान देना। यहाँ पे डबल किया उन्होंने। और कैरिंग कॉस्ट तो हमेशा परसेंटेज में आएगा, और कितना खर्चेगा, जितना भी खर्चा रहेगा सबको प्लस करना। यहाँ पे एक ही खर्चा दिया हुआ है, पिछले सब में दो दिया था। और क्वेश्चन नंबर आप थ्री फोर देखेंगे उसमें बहुत सारे खर्चे थे, तो सारे को प्लस करके हमने निकाले। तो होप सो आपको इकोनॉमिक ऑर्डर का कॉस्ट, अ, मेथड समझ में आया रहेगा। अ, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग, अ, डिफरेंट लॉट, इकोनॉमिक ऑर्डर में डिफरेंट लॉट का यानी टैबुलर फॉर्म में भी, अ, क्वेश्चन आते हैं, तो दो क्वेश्चन उस पर भी करेंगे हम लोग। और उसके बाद हमारा इसका जो थर्ड टाइप है इन्वेंट्री कॉस्ट, वो स्टार्ट करेंगे। तो होप सो यहाँ तक कोई डाउट नहीं, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलेंगे बच्चों। Thank you, thank you for watching the video, God bless you.